Welcome to our YouTube channel. Subscribe करें हमारे चैनल को, प्रेस द बेल आइकन. साथ ही हमारी रेसिपीज़ देखने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक करें। Thanks for watching. मज़ेदार aloo matar banane ka asaan tarika आपके साथ शेयर करूंगी, बहुत ही टेस्टी बनता है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप सब कैसे हैं? चलिए आइए स्टार्ट करते हैं मज़ेदार aloo matar gravy बनाना। 1/2 cup oil लेंगे, दो बड़े साइज़ के प्याज लेंगे, लंबाई में काट लेंगे, फ्राई कर लेंगे। गोल्डन फ्राई हो जाएगा तो अब हम डाल देंगे आधा खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। ये पेस्ट डाल के हम इसको पाँच मिनट फ्राई करेंगे, अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो अब हम डाल देंगे दो बड़े साइज़ के टमाटर। पाँच मिनट फ्राई करेंगे तो बहुत ही टेस्टी हमारा aloo matar gravy का सालन रेडी होता है। अब हम डाल देंगे सवा मग पानी। पानी हमने डाला है जिसके अंदर टमाटर प्याज है वो कुक हो जाए। हम इसको पंद्रह मिनट वेट देंगे। रिसेंटली मैंने ग्रिल फ़िश की रेसिपी शेयर की है, बहुत ही आसान तरीका आपके साथ मैंने शेयर किया हुआ है ग्रिल फ़िश करने का। तो मैं आई बटन में रेसिपी दे रही हूँ। ये हमारे पंद्रह मिनट हो गए हैं। पंद्रह मिनट के बाद आपको दिखा रहे हैं। थोड़ा सा पानी है वो ड्राई कर लेंगे। उतनी देर में हम डाल देते हैं स्पाइसी पाउडर में आधा खाने का चम्मच सूखा धनिया, आधा खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा खाने का चम्मच नमक और आधी चाय की चम्मच हल्दी डाल के मिला लेंगे। तो इसको हम इतना फ्राई करेंगे इसका जो ऑयल है वो सेपरेट हो जाए। आधा किलो लेंगे मटर, मटर को वॉश करके डाल देंगे। पहले हम इसको पाँच से सात मिनट फ्राई करेंगे। फ्राई करने से बहुत ही अच्छा हमारा aloo matar gravy का सालन बनता है। तो हमने इसको फ्राई कर लिया है। आधा किलो लेंगे आलू। आलू शायद एक दो ज़्यादा हो गए हैं, कोई बात नहीं। आलू की कोई भी डिश हो वो सबसे ज़्यादा खाई जाती है। आलू वैसे भी वेस्ट बिल्कुल भी नहीं होते, सबकी पसंद होते हैं आलू। हरी मिर्चें डाल देंगे। हरी मिर्चें डाल के इसके बाद हम डालेंगे एक मग डाल देंगे पानी। अगर आपने ज़्यादा सालन रखना है, ज़्यादा पतला हो तो आप डेढ़ मग डालें पानी। मैंने नॉर्मल ही रखना है सालन, आई मीन gravy हो नॉर्मल ही। तो हम इसको मिला के तीन मिनट कुक करेंगे, तीन मिनट वेट देंगे। तो तीन मिनट के बाद आपको दिखाते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी आपके साथ मैंने आज शेयर की है। मुझे उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आएगी। तीन मिनट के बाद आपको दिखा रहे हैं। अभी हमने ओपन किया ही नहीं है तो खुशबू इतनी प्यारी आ रही है, बहुत ही टेस्टी बना है। इसको मिला लेंगे तो आप देख रहे हैं कितना मज़ेदार लग रहा है। गार्निश करेंगे सब्ज़ धनिया से तो बहुत ही टेस्टी बना है। डिश आउट कर लेते हैं। ये लीजिए, माशाल्लाह हमने डिश आउट कर लिया है, बहुत ही टेस्टी बना है। अगर आपको अच्छी लगी हो रेसिपी, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।